आज हम दिल्ली का फेमस स्ट्रीट फूड कुलचे वाले मटर के छोले बनाएंगे। ये छोले ऑयल फ्री हैं, इसमें हमने बिल्कुल भी घी, तेल या बटर का इस्तेमाल नहीं किया है और साथ में कुलचे भी। नमस्ते दोस्तों, मैं कविता, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Radha ki Rasoi Bhiwani में। तो चलो रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। छोले बनाने के लिए हमने एक कटोरी सफ़ेद मटर लिए हैं। मटर को एक बोल में डालेंगे। एक बार मटर को पानी से धोने के बाद कम से कम चार से पाँच घंटे या ओवरनाइट पानी में सोक करेंगे। कम समय होने के कारण मटर को हमने गर्म पानी में तीन घंटे सोक कर लिया था। मटर काफ़ी हद तक फूल गए हैं। यदि आपने मटर को ओवरनाइट पानी में सोक किया है तो उबालते समय इस पानी का यूज़ ना करें, जिससे कि मटर जल्दी ख़राब ना हो। यहाँ पर हमने मटर उबालने के लिए उसी पानी का यूज़ किया है। कुकर में डेढ़ कटोरी पानी डालेंगे। कुकर गैस पर रखेंगे। पानी में एक टेबल स्पून नमक डालेंगे। पानी में उबाल आने पर भीगे हुए छोले कुकर में डालेंगे। कुकर का ढक्कन बंद करेंगे मीडियम फ्लेम पर। मटर में तीन से चार विसिल लगाएंगे। यदि आपने छोले ओवरनाइट भिगोए हैं तो दो विसिल ही काफ़ी है। हरी चटनी बनाने के लिए ग्राइंडिंग जार में एक मुट्ठी हरा धनिया, दस पंद्रह पुदीने की पत्तियाँ, चार पाँच लहसुन की कलियाँ, चार पाँच हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, हाफ टी स्पून काला नमक, हाफ टी स्पून रेगुलर नमक, एक टीस्पून अमचूर, चार पाँच आइस क्यूब्स और थोड़ा सा पानी डालकर जार को ढककर इन सबको ग्राइंड करेंगे। हमारी हरी चटनी बनकर तैयार है। इसे एक बोल में निकालेंगे। कुकर पूरी तरह से ठंडा हो जाने पर कुकर हमने खोल लिया है। चम्मच से चलाकर छोले को चेक करते हैं। छोले एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। अब इन उबले हुए छोलों को एक बोल में डालेंगे। इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी है उसे एक कटोरी में निकाल कर साइड में रखेंगे। इसे फेंकना नहीं है। यदि आप चाहें तो इस पानी को बाद में छोले में डाल सकते हैं। पोटैटो मैशर से मटर को मैश करेंगे। इसके बाद मटर में डालेंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा टमाटर, एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी प्याज, दो तीन बारीक कटी हरी मिर्च, आप कम ज़्यादा डाल सकते हैं, एक इंच बारीक कटा अदरक का टुकड़ा, वन फोर्थ कटोरी बारीक कटा हरा धनिया, आधे नींबू का रस, आप कम ज़्यादा डाल सकते हैं। इसके बाद छोले में डालेंगे कुछ मसाले, वन टीस्पून चाट मसाला, वन टीस्पून काला नमक, रेगुलर नमक हम छोले उबालते समय डाल चुके हैं, वन टीस्पून रोस्टेड जीरा पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला, वन टीस्पून छोले मसाला, दो पिंच हींग डालकर सभी को मिक्स करेंगे। हमने जो हरी चटनी बनाई थी, एक टेबल स्पून हरी चटनी डालकर छोले में मिक्स करेंगे। हमारे छोले बनकर तैयार हैं। Kulche Banane Ke liye हमने आधा किलो मैदा को छान कर लिया है। अब मैदा में डालेंगे वन टीस्पून रेगुलर नमक, वन टीस्पून पाउडर शुगर, थ्री टीस्पून खट्टा दही, टू टीस्पून कुकिंग ऑयल और एक सेशे इनो डालेंगे। पहले बिना पानी डाले ही इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद ज़रूरत के अनुसार थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और कुलचे के लिए सॉफ्ट डो लगाकर तैयार करेंगे। चार से पाँच मिनट तक इस डो को मसलेंगे। डो के ऊपर थोड़ा सा तेल डालकर डो को ढककर कम से कम एक घंटे का रेस्ट देंगे। डो को हमने ढाई घंटे का रेस्ट दिया था। डो अच्छे से फर्मेंट हो गया है। हाथों को तेल से चिकना करने के बाद डो को कम से कम एक से दो मिनट तक मसलेंगे।
हाथों को चिकना करके डो से रोल बनाएंगे और रोल से मीडियम साइज़ के कुलचे के लिए लोइयाँ तोड़ेंगे। एक और लोई आपको तोड़कर दिखाते हैं। लोई को चारों तरफ से बीच में इकट्ठा करने के बाद दोनों हथेली के बीच में रखकर दबाएंगे। अंगूठे से लोई के बीच में जगह करेंगे और चारों तरफ से इकट्ठा करने के बाद हथेली के बीच में रखकर लोई को दबाएंगे। लोइयों को कम से कम 10 मिनट का रेस्ट देंगे, जिससे कि लोई बेलने पर श्रिंक नहीं होगी। चकले पर थोड़ा सा तेल लगाकर लोई को हल्के हाथों से बेलेंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे बारीक कटा हरा धनिया और कलौंजी। थोड़ा सा इसे और बेलेंगे। इसके बाद कुलचे को दोनों हाथों के बीच में रखकर थपथपाते हुए इसे बड़ा करेंगे। यदि आपका आटा पतला होगा तभी कुलचा बढ़ेगा। कुलचे को हमने थोड़ा सा बढ़ा लिया है। हल्के गर्म तवे पर कुलचा डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे। लो फ्लेम पर दो मिनट तक ढककर पकाएंगे। दो मिनट के बाद इसे पलटेंगे। दूसरे साइड से भी लो फ्लेम पर दो मिनट तक ढककर पकाएंगे। दोनों साइड से पक जाने पर कुलचे के ऊपर वाला साइड थोड़ा सा बटर लगाकर इसे सेकेंगे। ये कुलचा बन गया है। दूसरे कुलचे को भी हमने दोनों साइड से सेक लिया है। अब कुलचे के ऊपर वाला साइड थोड़ा सा बटर लगाएंगे। सारे कुलचे हमने इसी तरह बनाकर तैयार कर लिए हैं। आज के छोले कुलचे की रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.